बहुत बुरी तरह फंसे आम लीची के किसान। इस बार Muzaffarpur की शाही लीची की मिठास हुई कम। प्राकृतिक आपदा ने तोड़ी किसानों की कमर। किसानों ने की फसल नुकसान की भरपाई करने की मांग। Muzaffarpur की सुप्रसिद्ध शाही लीची की मिठास इस बार फीकी पड़ गई है। कभी लॉकडाउन तो कभी प्राकृतिक आपदा किसान हमेशा से दोहरी मार झेलता आ रहा है, लेकिन सरकार के किसानों के प्रति बेरुखी ने उनकी कमर पूरी तरह से तोड़ दी है। अब किसान अपने साल भर की मेहनत पर पानी फिरता देख काफी परेशान है। प्रकृति के साथ न देने पर किसानों की फसल पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है, जिसका खामियाजा किसानों और व्यापारियों दोनों को चुकाना पड़ रहा है। लीची के साथ साथ आम की खेती पर भी इसका असर पड़ रहा है।
लीची में तो शाही में पूरा बर्बादी हो गया। कलेक्टर साहब ने इसका अथी बना दिया, समझिए कि क्या बोलते हैं, कमेटी बना दिया। मंगलवार शुक्रवार को मीटिंग हुआ, एक दो मीटिंग में गए, उसमें हमने इतना ही प्रस्ताव रखा कि ऐसा कीजिए कि पूरा शाही बर्बाद हो गया किसानों का, व्यापारियों का भी बर्बादी है, तो इसको जो है सो आपदा प्रबंधन से हम लोग का भुगतान किया जाए। इसका इंश्योरेंस वगैरह तो है नहीं, अब अभी तक सब बिहार सरकार किया भी नहीं फल आम आया इसका लीची का। अब भारी नुकसान में किसान और व्यापारी पड़ गया। ऐसी परिस्थिति में इसका सर्वे किया जाए किसका कितना नुकसान हुआ। अभी जो स्थिति बनती है उसमें शाही तो पूर्णतः हम लोग को बर्बाद हो गया। शाही में मुश्किल से 15-20 परसेंट रिकवरी हो गया, सब दाना उसका गिर गया, बर्बाद हो गया, स्पॉटेड हो गया। और तीन दिन चार दिन जो हीट वेव चला उसमें सब जल गया, प्रकृति साथ नहीं दिया। और चीनी भी उसमें मिठास नहीं आया, और शाही अंतिम अंतिम समय तक खट्टे है और शाही की स्थिति बहुत स्थिति खराब हो गई। अब रहा चाइना का, चाइना डेवलपमेंट ठीक किया है, लेकिन अभी जो स्थिति आ गई है, लगातार वर्षा होने का हम लोग को लगता है भय बना हुआ है। ऐसी परिस्थिति में लगता है कि चाइना भी इसमें पकड़ा जाएगा, जो जितना जल्दी चाइना तोड़ लेगा वो निकल जाएगा। मिला जुला करके बहुत बुरी स्थिति में हम लोग फंस गए हैं आम लीची के किसान। आम का भी वही हालत है, उत्तर प्रदेश का आम बाद में टूटता था हम लोग के, पहले ही जो है सो तोड़ रहा है उत्तर प्रदेश आम का तोड़ाई कर रहा है। अब बताइए हम लोग का तो लीची अभी तोड़ाई खत्म नहीं हुआ, आम में अभी हम लोग को टाइम लगेगा, अभी से समूचा तोड़ाई शुरू आम का कर दिया, तो ये चाइना का टकराहट हो जाएगा दस तारीख बारह तारीख के बाद आम से। इसलिए बिहार सरकार अगर वास्तव में अपनी प्रतिष्ठा को, लीची को जिसका पेटेंट मिला हुआ है शाही, उसको बचाना चाहती है प्रतिष्ठा को, तो भारत सरकार से इस पर अनुरोध करे कि आपदा प्रबंधन के माध्यम से प्रधानमंत्री बिहार के, उत्तर बिहार के किसानों को, लीची आम के किसानों को सो इसको व्यवस्था करें, क्षतिपूर्ति की व्यवस्था करें। आइए अगर नहीं होगा तो हम लोग की आर्थिक स्थिति खत्म हो जाएगी, हम लोग कहीं के न रहेंगे।
वहीं भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष वीरेंद्र राय ने कहा कि अगर सरकार के द्वारा किसानों के लिए उचित व्यवस्था की जाए तो किसानों के नुकसान की कुछ भरपाई हो सकती है।
लीची को लेकर क्या लग रहा है इस बार Muzaffarpur में? कितनी संकट झेल रहे हैं आप किसान?
लीची के किसान इस बार बुरी तरह बर्बाद हो गए हैं प्राकृतिक आपदा के कारण और सरकार को शाही लीची में जितनी क्षति किसानों को हुई है, उसकी पूर्ति के लिए विशेष व्यवस्था करना चाहिए क्योंकि इसका बीमा नहीं होता है। ऐसी परिस्थिति में शाही लीची जो भी किसान पैदा किए थे, उनका पूरा का पूरा बर्बाद हो गया है। कम से कम इसके क्षतिपूर्ति की व्यवस्था बिहार सरकार और भारत सरकार करे, ताकि किसानों का जोश बना रहे और आगे भी शाही लीची का उत्पादन ये लोग करें। जो Muzaffarpur का नाम शाही लीची में प्रसिद्ध है, वो प्रसिद्धि मिली, मिले।
क्या लग रहा है कि लंबे समय से लीची के किसान हमेशा जो है परेशान होते रहे हैं, लेकिन सरकार की तरफ से जो है अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया।
लीची के किसानों के लिए सरकार की ओर से अब तक कोई मार्केट उपलब्ध नहीं कराया गया है। दिल्ली में बहुत बड़ा मंडी है आज़ादपुर, बम्बई में है, अन्य जगहों पर है मंडी अवस्थित है, यहाँ भी बाज़ार समिति अवस्थित है, लेकिन सरकारी कोई व्यवस्था ऐसी नहीं है। सरकार यदि व्यवस्था करती तो निश्चित रूप से यहाँ के किसान अच्छे भाव में शाही लीची पूरे देश के हर राज्य में भेज सकते थे और आज़ादपुर जैसा मंडी जो दिल्ली में अवस्थित है, पूरे दुनिया में वहाँ से एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है। निश्चित रूप से सरकारी व्यवस्था करके सरकार मंडी की व्यवस्था कर दे और अपने जो मार्केटिंग के अधिकारी है उनको लगा दे तो शाही लीची और भी शोहरत प्राप्त कर सकता है और Muzaffarpur का नाम ऊंचा होगा।
पीड़ित किसानों ने सरकार से आर्थिक मदद की गुहार लगाई है ताकि Muzaffarpur की लीची को मिली प्रतिष्ठा को बचाया जा सके। पंजाब केसरी टीवी के लिए Muzaffarpur से संतोष की रिपोर्ट।